सो, नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सब देख सकते हैं अट्ठाईस आठ दो हज़ार इक्कीस जो कि आज की डेट है। आज का जो पेपर है दैनिक भास्कर, उसमें जो न्यूज़ आई है कि पेपर लीक होने के कारण जो 2020 और 21 में 10 परीक्षा हुई थी उसमें से तीन परीक्षाएँ निरस्त कर दी गई है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि वरिष्ठ ग्रामीण karishi vistar adhikari में 10 लोगों को पूरे में से पूरे नंबर आए थे, जैसे 100 में से 99, 98 ऐसे समथिंग नंबर आए थे। तो उसकी जब जांच बैठी तो ये हुआ कि जो पेपर है वो लीक हो चुका था, ठीक है। तो इनका जो कहना है वो है पेपर लीक हुआ है और साइट है कोई है, ठीक है। तो उससे पहले जो लोग चैनल पे न्यू आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको ऐसी लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहेगी। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कौन सी ऐसी तीन परीक्षाएँ जो आप जिनका रिजल्ट का वेट कर रहे थे वो निरस्त हो चुकी है। तो सबसे पहले बात करते हैं, सबसे पहले आपके सामने दिख ही रहा होगा कि जो वरिष्ठ ग्रामीण विस्तार अधिकारी की जो परीक्षा है वो निरस्त हो चुकी है, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं तो आगे यहाँ पर इनने बोला है एक दो एग्ज़ाम और है जो निरस्त हुई है, वो मैं बताता हूँ आपको कि परीक्षा लेने वाली जो एजेंसी थी एन ए सी I T को उनने ब्लैक लिस्टेड कर दिया है। अब नए सिरे से होगी जो परीक्षा है, तीन परीक्षा जो निरस्त हुई है, ठीक है। गृह मंत्री ने कहा ऑनलाइन परीक्षा सिस्टम को हैक किया है, अब साइबर सेल इसकी जांच करेगी, ठीक है। और आगे लिखते हैं कौन कौन सी परीक्षा जो हुई है कैंसिल, उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ कि छः महीने से चली गई जाँच, छः महीने तक चली जाँच, राज्य सरकार ने वरिष्ठ karishi vistar adhikari, ठीक है, फिर ग्रामीण विस्तार अधिकारी, फिर group two sub group four और पैरामेडिकल स्टाफ जो स्टाफ नर्स की जो भर्ती होती है, इन परीक्षाओं को निरस्त कर दी गई है, ठीक है। तो आप जो बहुत से लोग group2 sub group का जो वेट कर रहे थे रिजल्ट का, वो अब नहीं आएगा भाई, क्योंकि अब आपकी जो एग्ज़ाम है वो निरस्त हो चुकी है, ठीक। फिर आगे देखते हैं तो ये परीक्षा अब नए सिरे से होगी। मध्य प्रदेश राज्य इलेक्ट्रॉनिक विकास निगम की जांच में खुलासा हुआ है कि karishi vistar adhikari परीक्षा का पेपर लीक हुआ है। इसी तरह पैरामेडिकल स्टाफ और group two sub group four की भर्ती परीक्षा में भी प्रश्न पत्रों का गलत तरीके से डाउनलोड करने की कोशिश की गई है, ठीक है। फिलहाल गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने मामले की जांच साइबर सेल को सौंप दी है। इनका कहना है कि 2020 और 21 में 10 भर्तियां हुई है, इनमें से तीन निरस्त हो गई है, जबकि सात को किसी तरह की कोई समस्या नहीं मिली है। इसलिए इन परीक्षाओं में किसी तरह का बदलाव नहीं किया गया है और परीक्षा लेने वाली agency National Stock Exchange for Information and Technology Limited को ब्लैक लिस्टेड कर दिया गया है। उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जा रही है। आगे होने वाली परीक्षा इस एजेंसी की मदद से नहीं ली जाएगी, अब कोई नई एजेंसी के थ्रू आपकी एग्ज़ाम होगी, ठीक है। परीक्षा के रिजल्ट घोषित करने से पहले उनका सत्यापन और जांच कराएगा पीईबी, ठीक है। और फिर सीबीआई की जांच की ज़रूरत नहीं है, पीईबी ने पहले ही केंद्रीय एजेंसी जांच कर रही है जांच, ठीक है। और यहाँ पर पंद्रह सौ एट्टी सेवन जो पदों के लिए एक लाख से ज़्यादा उम्मीदवारों ने परीक्षा दी थी। अब देखते हैं जो ये तीन परीक्षा, हो सकता है आपने कभी पैरामेडिकल स्टाफ का फॉर्म भरा हो, group2 sub group का फॉर्म भरा हो, या फिर karishi vistar adhikari का फॉर्म भरा हो, तो हर फॉर्म को भरने के लिए कम से कम पाँच सौ, साढ़े पाँच सौ रुपये तो लगते ही है। तो सरकार ने जिस तरीके से करोड़ों रुपए कमाए, तो देखते हैं आप, आप अपनी फ़ीस वापस करती कि नहीं करती।